हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू डी एंडी कंस्ट्रक्शन तो फ्रेंड्स आज हम डिसकस करेंगे कि किसी भी बिल्डिंग का फाइब मिनिट्स में श्टील, कॉंक्रीट एंड श्ट्रिंग एरिया कैसे कैलकुलेट करते हैं बहुत ही इंपोर्टेंट है फ्रेंड्स एज शीवि करते हैं तो फ्रेंड्स थम रूल टू कैलकुलेट एरिया आफ शट्रिंग कॉंक्रीट एंड श्टील यह फ्रेंड्स एस पर एक्स्पीरेंस बेस्ट कॉंस्टेंट है तो फ्रेंड्स आप लोगों को अगर यह वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज सब्सक्राइब माई य रिक्वाइड है एंड स्टील 80 केजी टू 150 केजी पर एमक्यूब अमारा रिक्वाइड होता है एस पर थम रूल यह दोनों बहुत ही इंपोर्टेंट है फ्रेंस अगर आपको स्टील एक्यूरेसी में चाहिए एंड एस पर स्क्वार फूर्ट चाहिए तो फॉर रेसिदें बिल्डिंग 5 केजी टू 5.5 केजी पर स्क्वार फूर्ट रिक्वाइड होता है यह फ्रेंस बेसिक कॉंस्टेंट है एस पर एक्स्पिरेंस एंड स्ट्रिंग एरिया इन स्क्वार मिटर इस सिक्स ताइम्स कॉंटिटी ओफ कॉंक्रीट सो होप्सों फ्रेंस आप लोगों क हों कों कॉंक्रीट स्टील और । शूंकरिंग एरिया बेसिक कॉंस्टेंट यूज करके आप कोई भी बिल्डिंग का 5 मिनित्स में में कॉंस्टिटी बता सकते हैं कि इसमें इतना steel लगेगा, इतना concrete लगेगा and इसका इतना shuttering area है. So as a civil engineer हमको concrete, steel and shuttering area के लिए ये constant required होता है and पता होना चाहिए for approximate quantity calculation. So thank you so much friends for watching this video.